जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, आपकी जो परीक्षा आरंभ है 23 अगस्त से UP police constable exam की, कैसे क्वेश्चन आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चन साथियों आपसे पूछे जाएंगे, किस टाइप के Math के क्वेश्चन होंगे, Reasoning के क्वेश्चन होंगे, GK जीएस और हिंदी के साथियों कैसे सवाल होंगे, आज की इस वीडियो में साथियों हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि 23 अगस्त को जो आपकी परीक्षा है या उसके बाद साथियों आपकी परीक्षा है, उस परीक्षा को आप अगर क्रैक करना चाहते हैं तो इस क्लास का एक एक प्रश्न आपके मनोमस्तिष्क में स्टोर होना चाहिए। तो साथियों, आज की इस वीडियो में लगभग 50 मिनट के अंदर मैं पूरा सिलेबस साथियों कंप्लीटली तौर से आपके मनोमस्तिष्क में स्टोर करने वाला हूं। बस सिर्फ थोड़ा सा ध्यान आपको इस क्लास में देना है, मैं सब कुछ आपको तैयार करवा दूंगा आज की इस वीडियो में। सबसे पहले साथियों, मैंने हिंदी के प्रश्न ये है, लगभग 35 से 37 के आसपास प्रश्न है, इसमें आप देखिएगा कि कितने क्वेश्चन आप बिल्कुल सही कर पाते हैं। तो पहला सवाल है, इसका राइट आंसर बताइए कि चारपाई पर चादर बिछा दीजिए, वाक्य में पर कौन सा कारक है। देखिए, कहीं पर भी किसी वाक्य में अगर आपको में देखने को मिल जाए या पर देखने को मिल जाए और कारक पूछा जाए तो आपको साथियों क्या बताना है, अधिकरण कारक आपको बताना है। क्या आपको बताना है साथियों? अधिकरण कारक आपको बताना है। तो कुल मिला के जिनका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मैं कहूंगा बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि वे अविकारी शब्द की अविकारी उन शब्द उनको शब्द को का उन शब्दों को कहा जाता है जिसमें परिवर्तन नहीं हो सकता है, जिसमें कुछ चेंजेस नहीं हो सकता है। हाँ, तो वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों या वाक्य खंडों को जोड़ते हैं उनको क्या कहा जाता है, ठीक है ना। तो मैं कह सकता हूं उनको संज्ञा तो नहीं कहेंगे, सर्वनाम नहीं कहेंगे, क्रिया नहीं कहेंगे, क्योंकि ये तो विकारी शब्द होते हैं। लेकिन अव्यय शब्द की अगर बात करते हैं तो पहली शर्त यहां पर कंप्लीट हो चुकी है। अविकारी शब्द होते हैं अव्यय। अव्यय मतलब क्या, जैसे कि तथा, ये आपके अव्यय हो जाएगा, और ये आपका अव्यय हो जाएगा, किंतु, परंतु, एवं, ठीक है ना, ये सब इधर उधर ऐसे करके ये सब अव्यय होते हैं। और यही शब्द जो है ना साथियों, ये दो शब्दों को आप जोड़ते हैं, या मैं कह सकता हूं वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं, या वाक्य के खंडों को जोड़ने का काम करते हैं अव्यय शब्द। तो कुल मिला के जिनका आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ, डी के साथ मैं कहूंगा कि आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट है। गिलास में थोड़ा पानी है, क्या गिलास में थोड़ा पानी है, रेखांकित शब्द किस विशेषण का है मुझे बताइए। अब थोड़ा होता या अधिक होता, ठीक है ना, अगर थोड़ा होता अधिक होता मैं कहूंगा यहां पर तो फिर परिमाणवाचक विशेषण हो जाएगा। थोड़ा हो अधिक हो परिमाणवाचक विशेषण आपको लगा देना है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि अंधेरे में कुछ भी नहीं दिखाई देता, इस वाक्य में सर्वनाम आपसे पूछा जा रहा है, मुझे बताइए। देखिए अंधेरे में ये तो सर्वनाम होगा नहीं, तो मैं अगर बात करूं साथियों कुछ शब्द जो होगा ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका सर्वनाम हो जाएगा और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, सुंदर विशेषण का रूप साथियों स्त्रीलिंग में होगा। तो साथियों सुंदर की अगर बात करें ये एक लड़के के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन अगर इस सुंदर शब्द को जो कि एक साथियों पुल्लिंग है इसको अगर स्त्रीलिंग में बदलें तो कैसे बदलेंगे, तो साथियों सुंदरी हम कह सकते हैं, यानी कि आपका राइट आंसर अगर है ऑप्शन नंबर ए तो मैं कहूंगा कि आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। लड़की खाना खा रही है, इस वाक्य में वचन आपसे पूछा जा रहा है, तो लड़की खाना खा रही है ये तो एक वचन हो जाएगा, अगर होता लड़कियां खाना खा रही है तो हो सकता है बहुवचन हो जाएगा। तो कुल मिला के अभी तो यहां पर एक वचन ही है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि इनमें से शब्दों में अनुस्वार का प्रयोग किया गया है, यानी कि अनुस्वार का प्रयोग कहां पर किया गया है मुझे बताइए। यहां पर नहीं, यहां पर नहीं साथियों, गंदा शब्द में जो किया गया है वो अनुस्वार का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा साथियों, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए अगला सवाल है, संयुक्त अक्षर यानी कि छा में किन वर्णों का योग है बताइए। बहुत टॉप लेवल का साथियों क्वेश्चन है, ठीक है ना। अगर बात करते हैं साथियों यहां पर अगर छा की बात करेंगे तो ये तो साथियों का, हलंत और शाह से मिलकर बना है, शाह से मिलकर बना है, और ऐसा कहां पर साथियों लिखा हुआ है, ऐसा आपका ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए जिन स्वरों के उच्चारण में मुख बहुत अधिक खुलता है, यानी कि जिन स्वरों को जब हम साथियों बोलते हैं तो मुख हमारा बहुत खुल जाता है, ठीक है ना, तो उन स्वरों को क्या कहा जाता है ये आपसे यहां पर पूछा जा रहा है। जैसे कि अगर मैं साथियों बोलूं आ, ठीक है ना, बड़ा आ बोलूं तो क्या मेरा मुंह बहुत खुल जाएगा, तो मैं कह सकता हूं साथियों जिन स्वरों को बोलने में या उच्चारण करने में मुख अधिक खुलता है उनको विवर स्वर कहा जाता है, इसलिए राइट आंसर आपका जाएगा ए के साथ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर बताइए कि परीक्षा गुरु के लेखक कौन है साथियों मुझे बताइए। तो लाला श्रीनिवास की अगर बात करते हैं, लाला श्रीनिवास दास ये साथियों परीक्षा गुरु के लेखक हैं। अगला सवाल देखिए साथियों आपकी स्क्रीन पर है, सूर सागर के रचयिता कौन है? तो सूर सागर के रचयिता अगर आपका उत्तर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि सूरदास, तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों प्रेम प्रवास किसका महाकाव्य है? तो ये किसका महाकाव्य है मैं आपको बता देता हूं, ये अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का महाकाव्य है प्रिय प्रवास। ये बात आप सभी लोगों को साथियों मालूम होना चाहिए। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपसे पूछा जा रहा है यहां पर कि 2023 का हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचनाकार को दिया गया था मुझे बताइए। देखिए अगर बात करें किसको दिया गया था तो संजीव जी को दिया गया था। इनकी किस रचना के लिए दिया गया था साथियों? इन्होंने एक उपन्यास की रचना की थी। किसकी? इन्होंने एक उपन्यास की रचना की थी और उस उपन्यास का नाम क्या था साथियों? मुझे पहचानो, ठीक है ना। उस उपन्यास का नाम क्या था? मुझे पहचानो उस उपन्यास का नाम था। इस रचना के लिए, इस उपन्यास के लिए 2023 का हिंदी साहित्य पुरस्कार किसको दिया गया था? संजीव जी को दिया गया था। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि इन पंक्तियों में आपको अलंकार बताना है कि कौन सा है, ठीक है ना। अच्छा, रूपक अलंकार आपसे पूछना है कि रूपक अलंकार भाई साहब कहां पर है, ये आपको कुल मिला के यहां पर बताना है। तो चरण कमल बंदो हरिराई की जब हम साथियों बात करते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर आपका एक रूपक अलंकार हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब देखिए कनक यहां पर आ गया, कनक यहां पर आ गया, ठीक है ना। ले चला साथ में मुझे कनक जो भिक्षुक लेकर स्वर्ण झनक, ठीक है ना। तो यहां पर अगर बात करें साथियों उसके बाद देखिए साथियों अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन को देखिए साथियों और मुझे बताइए कि यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो सकता है। लिखा हुआ है फल को खूब पका होना चाहिए, इस वाक्य में साथियों किस प्रकार की अशुद्धि है बताइए। क्या वचन संबंधी, क्या पदक्रम? देखिए इस वाक्य की अगर बात करें, अगर यहाँ पर से हम को हटा दें तो वाक्य सही हो जाएगा। फल खूब पका होना चाहिए ये होता है, ना कि ये होता है फल को खूब पका होना चाहिए। नहीं, फल खूब पका होना चाहिए ये होना चाहिए। और मैं कह सकता हूं कि ये कारक है, मैं कह सकता हूं कारक संबंधी अशुद्धि है साथियों। राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर बताइए कि सर्वनाम की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य कौन सा है बताइए। चलिए देखिए, तुम क्या खा रहे हो, इसमें सही सर्वनाम है। तुम कहां जा रहे हो, इसमें भी सही सर्वनाम है। वह लोग आ गए हैं, देखिए लोग आ गए हैं नहीं होना चाहिए, वह लोग आ गए नहीं होना चाहिए, वो लोग आ गए ये होना चाहिए, वे लोग, ठीक है ना। क्या होना चाहिए, वे लोग आ गए हैं। उसके अलावा मैं पढ़ रहा हूं ये भी सही है। तो मैं कह सकता हूं कि अशुद्ध कौन सा है वाक्य, ऑप्शन नंबर सी वाला है और यही आपका राइट आंसर। उसके बाद देखिए अगला सवाल है, हाथ को हाथ ना सूझना, इसका मतलब क्या होता है? घना अंधेरा होता है। जब बहुत ज्यादा अंधेरा होता है ना तो अपने अपने एक हाथ को दूसरा हाथ नहीं सूझता है कि भाई दूसरा हाथ हमारा किधर है, तो इसलिए कहा जाता है कि हाथ को हाथ ना सूझना यानी कि घना अंधेरा होना। उसके बाद देखिए रुचि घर जा रही, इस वाक्य में वाच्य कौन सा है मुझे बताइए। तो इस वाक्य में देखिए अगर कर्ता की प्रधानता यहां पर है तो मैं कह सकता हूं कि कर्तृवाच्य हो जाएगा। तो रुचि घर जा रही है यानी कि कर्तृवाच्य आपका यहां पर बिल्कुल सही जवाब है। निम्नलिखित में से सही नाम बताइए, यानी कि जो चिन्ह आपको दिख रहा है इसकी अगर बात करते हैं ये कैसा चिन्ह है मुझे बताइए, क्या आपका यहां पर सही जवाब हो सकता है। चलिए क्या आपका यहां पर साथियों बिल्कुल सही जवाब हो सकता है, एक बार बताने की कोशिश करेंगे। अगर बात करते हैं साथियों ये आपका अर्ध विराम हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? ये आपका अर्ध विराम हो जाएगा और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, मुझे बताइए कि इनमें से द्वंद्व समास किस शब्द में नहीं है। तो द्वंद्व समास साथियों किस शब्द में नहीं है, आपसे यहां पर कुल मिला के पूछा जा रहा है, क्या आपका राइट आंसर होगा, फटाफट बताइए बताइए। देखिए अगर बात करें घास फूस में है, उसके अलावा लूटमार में है, कामकाज में है, लेकिन ध्यान मग्न में नहीं है। ध्यान मग्न की अब जब हम बात करते हैं साथियों, क्या मैं कह सकता हूं ध्यान में मग्न, क्या मैं कह सकता हूं साथियों ध्यान में मग्न, यानी कि इसकी अगर बात करें तो इसमें तो साथियों तत्पुरुष समास हो जाएगा। क्या तत्पुरुष समास यहां पर हो जाएगा? तो कह सकता हूं कि आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, मुझे बताइए। ठीक है, और द्वंद्व समास की अगर बात करें बीच में योजक चिन्ह होता है या अगर योजक चिन्ह नहीं है तो इस टाइप के शब्द होंगे कि उसमें आप योजक चिन्ह लगा सकते हो। देखिए घास फूस इसमें लगा सकते हो, ये अलग शब्द है, ये अलग शब्द है, लूट मार इसमें भी लगा सकते हो, कामकाज इसमें भी लगा सकते हो। तो कुल मिला के आपका right answer option number D है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से शब्दों में से उस शब्द का चयन करें जो समानार्थी नहीं है। चलिए कांता, रमणी, महिला एक कह सकते हैं, लेकिन सोदरा यहां पर साथियों अलग हो जाएगा, तो यही आपका राइट आंसर है। निदान की अगर बात करें तो निदान शब्द में साथियों उपसर्ग क्या होगा बताइए। ठीक है, देखिए यहां पर से अगर दान हम अलग कर दें तो क्या शब्द बचेगा, नी बचेगा, और ये क्या होगा, यही आपका साथियों एक तरीके से उपसर्ग हो जाएगा और यही आपका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, प्रागैतिहासिक में कौन सा प्रत्यय है मुझे बताइए। प्रागैतिहासिक, ठीक है ना, तो इसमें एक प्रत्यय हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक प्रत्यय हो जाएगा और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर भी हो जाता है। इनमें से कौन सा शब्द साथियों तद्भव शब्द है मुझे बताइए। देखिए अश्रु आपका तत्सम शब्द है, आषाढ़ आपका तत्सम है, अंधकार आपका तत्सम है, लेकिन आग शब्द जो होता है ये साथियों तद्भव शब्द होता है, ठीक है ना। अगर इसके तत्सम शब्द की बात करें तो इसको तत्सम में क्या कहा जाता है, अर्क कहा जाता है, ठीक है ना, अर्क कहा जाता है। अगला सवाल देखिए कि अतिवृष्टि का विलोम क्या होगा मुझे बताइए। तो अतिवृष्टि का विलोम अगर आपसे एग्जाम में पूछे तो अनावृष्टि आपको बताना है। क्या बताना है साथियों, अनावृष्टि बताना है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसमें संधि युग में सही नहीं है मुझे बताइए। चलिए चलिए देखिए यहां पर अगर बात करें महेंद्र का संधि विच्छेद क्या ये होगा, महाधन इंद्र, तो मैं कहूंगा बिल्कुल सही। विद्यालय का क्या संधि विच्छेद ये होगा, विद्याधन आलय, तो मैं कहूंगा बिल्कुल। गिरीश का संधि विच्छेद क्या होगा, गिरिधन ईश, तो मैं कहूंगा बिल्कुल। लेकिन देवेश का संधि विच्छेद देवधन वेश नहीं होगा। क्या होना चाहिए साथियों, वेश की जगह पर क्या आना चाहिए, ईश आना चाहिए, यानी कि देवधन ईश ये क्या होगा साथियों, देवेश का एक तरीके से होगा, ठीक है ना। तो कुल मिला के राइट आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर यहां पर साथियों किस ऑप्शन के साथ जा सकती है। तो हम लोगों ने देख लिया साथियों। चलिए अब देखिए साथियों यहां पर Reasoning के क्वेश्चन आपके यहां पर शुरू हो चुके हैं, तो बहुत शानदार तरीके से इन Reasoning के क्वेश्चन को भी आप लोग साथियों देखेंगे और बहुत देखिए, क्योंकि सबसे ज्यादा अगर बात करते हैं ना तो Reasoning के सवाल ही आपसे यहां पर पूछे जाएंगे। इसको मैं थोड़ा जूम कर लूं भाई, बिल्कुल जूम कर लो, इसको हटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एक सेकेंड, इसको हटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। इसकी अगर बात करते हैं, ये आपके काम की चीज़ है, ये आपके काम की चीज़ है। अब आपको बहुत अच्छे से दिख रहा होगा, ठीक है ना। यानी कि इस आकृति से अगर हमने ये आकृति बनाई है तो इस आकृति से हम कैसी आकृति बना सकते हैं, बस इतनी सी बात आपसे यहां पर पूछी जा रही है। देखिए अब अगर बात करें, ये एरो ऊपर की तरफ है, ठीक है, तो ये किधर हो गया, ये नीचे की तरफ हो गया। क्या ये एक तरीके से अगर बात करें, ठीक है ना, ये ऊपर की तरफ है तो ये नीचे की तरफ हो गया। अब उसी प्रकार अगर यहां पर साथियों हम लोग बात करते हैं कि ये नीचे की तरफ है ना, तो ये आ यहां पर जाएगा और ये हो जाएगा ऊपर की तरफ, और ऊपर की तरफ कहां पर है, एक इसमें है और एक इसमें है, यानी कि ये नहीं हो सकता।
ये नहीं हो सकता। उसके अलावा अगर बात करें ये नीचे की तरफ है और ये ऊपर की तरफ है, यानी कि ये ऊपर की तरफ होगा तो मैं कह सकता हूं ये यहां पर होगा लेकिन नीचे की तरफ होगा। तो ऐसा कहां पर है साथियों, ऐसा भी यहां पर है और यहां पर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद अगर यहां पर बात करें साथियों, अब समझ गया मैं, कुल मिला के आपको कुछ नहीं करना है, इसको पलट देना है। और जब आप साथियों इसको पलट दोगे, यानी कि ऐसी ये वाली आकृति जब इसको जल प्रतिबिंब इसका दिखाओगे तो ये आपकी ऐसी आकृति बनेगी। अब इस आकृति को भी मैं आपको क्या करता हूं, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं, यानी कि जो यहां पर साथियों आकृति आना चाहिए वो कैसी आकृति है, वो ये वाली आकृति आना चाहिए। तो मैं, मेरा मानना है कि जो चीज मुझे साथियों समझाना थी वो चीज आप लोग यहां पर समझ चुके होंगे। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर साथियों किस ऑप्शन के साथ जाएगा, क्या आपका सही जवाब यहां पर हो सकता है। देखिए अगर बात करें साथियों यहां पर कि 110 को साथियों 123, 110 को साथियों यहां पर 23 लिखा जा सकता है, तो 85 को यहां पर क्या लिखा जाएगा, ये बात आपको साथियों बताना है, मुझे बताइए। देखिए 110 से 23 कैसे हो गया है ये आपसे कुल मिला के पूछा जा रहा है। देखिए अगर हम साथियों 110 में हम कितने जोड़ दें साथियों, 5 जोड़ दें तो कितने बन जाएगा भाई साहब, 115 बन जाएगा। और इस नंबर को अगर साथियों 5 से हम भाग दे दें तो कितना बन जाएगा, 5 दूना 10, 5 तिया 15, यानी कि 23 बन गया जो ये लिखा हुआ है। उसी प्रकार इसमें हमें करना होगा, यानी कि अगर 85 में साथियों हम 5 जोड़ दें तो कितना बन जाएगा, 90 बन जाएगा। और इस 90 को साथियों 5 से अगर हम भाग देते हैं, पांच एकम पांच, पांच अट्ठे चालीस, तो 18 बन जाएगा। तो 18 साथियों आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन एक तरीके से डिफिकल्ट लॉजिक यहां पर लगा है और मेरा मानना है कि ये logic same to same exam में आएगा, इसमें कोई फेरबदल कोई बदलाव नहीं होगा साथियों। चलिए अब उसके बाद देखिए कि इनमें से बेमेल ज्ञात कीजिए, यानी कि एक ऑप्शन है जो कि सबसे अलग है, सबसे अलग वाला ऑप्शन आपसे यहां पर पूछा जा रहा है। देखिए अगर यहां पर हम लोग बात करते हैं इसकी लेटर पोजीशन की, तो डी चार पर होता है, सी तीन पर होता है, के ग्यारह पर होता है, एच आठ पर होता है। उसी प्रकार पी सोलह पर होता है, ओ पंद्रह पर होता है, जेड छब्बीस पर होता है और डब्ल्यू तेईस पर होता है। उसी प्रकार एस उन्नीस पर होता है, आर अठारह पर होता है, ई पांच पर होता है और बी दो पर होता है। उसके बाद टी बीस पर होता है, यू इक्कीस पर होता है, वी बाईस पर होता है और एस उन्नीस पर होता है। अब देखिए यहां पर अगर बात करें एक घटाया गया है, यहां पर कितना घटाया गया है साथियों, तीन घटाया गया है। उसी प्रकार यहां पर भी एक घटाया गया और यहां पर भी तीन घटाया गया है, यहां पर भी एक घटाया गया और यहां पर भी तीन घटाया गया है, लेकिन यहां पर एक प्लस कर दिया गया है और यहां पर साथियों एक तरीके से तीन माइनस कर दिया गया। तो मैं कह सकता हूं कि सबसे अलग कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए वाला है, क्योंकि एक एक सब में माइनस किया जा रहा है लेकिन इसमें प्लस कर दिया गया है, ठीक है ना। अब इस क्वेश्चन को देखिए साथियों और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग यहां पर बताने की कोशिश कीजिए कि इसको कैसे आप साथियों कर सकते हैं। देखिए इसमें क्या है, अगर बात करते ए थ्री ए थर्टी वन जेड से साथियों डी ट्वेंटी नाइन एक्स हुआ है और उसके बाद जी जी ट्वेंटी फाइव वी हुआ है। उसके बाद यहाँ पर क्या क्या आएगा आपसे पूछा जा रहा है, कुछ नहीं करना है। देखिए ये साथियों कितना हुआ है, ये ए से डी हो गया यानी कि यहाँ पर तीन बढ़ाया गया है, ये डी से जी हो गया यानी कि कितना बढ़ाया गया है साथियों यहाँ पर तीन प्लस किया गया, तो यहाँ पर भी तो साथियों तीन ही प्लस करेंगे, तो जी में जब साथियों तीन प्लस करेंगे तो मेरे हिसाब से जे आ जाएगा, और जे कहाँ पर है, एक यहाँ पर है, यहाँ पर है और साथियों यहाँ पर है। उसके बाद देखिए इकतीस की जब हम साथियों बात करते हैं तो इकतीस में यहाँ पर जाने से दो घटाया गया है और यहां पर चार घटाया गया, तो माइनस का दो घटाया गया, माइनस का चार, तो जाहिर सी बात है इसमें साथियों माइनस का छह करेंगे, तो जब माइनस का छह करेंगे यानी कि पच्चीस में माइनस का छह करेंगे तो उन्नीस आ जाएगा, उन्नीस एक तो यहां पर है और यहां पर है। अब जेड की अगर बात करें साथियों, जेड से एक्स हुआ है साथियों तो कितना एक तरीके से दो घटाया गया है, और साथियों उसके बाद कितना घटाया गया, उसके बाद भी यहां पर दो घटाया गया, इसमें दो घटाएंगे तो साथियों टी आ जाएगा, और टी कहां पर है, मैं कह सकता हूं टी आपका ऑप्शन नंबर सी में है, ऑप्शन नंबर ए में नहीं है। तो आपका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, देखिए कि एक दीवार की घड़ी में पांच बजे, ठीक है ना, पांच बजे हैं, पांच बजे मिनट की सुई और घंटे की सुई के बीच कोण क्या होगा, यानी कि एक घड़ी में पांच बज रहे हैं तो इसके बीच जो दोनों घड़ियां हैं इनके बीच कोण क्या होगा। अगर आपसे ऐसा सवाल पूछता है तो इस सवाल को करने का साथियों एक सूत्र होता है, वो सूत्र मैं आपको बता देता हूं। तीस गुणा घंटे, क्या तीस गुणा घंटे माइनस ग्यारह बटे दो इंटू मिनट। तो अगर बात करते हैं साथियों यहां पर अगर बात करें, देखिए तीस आ जाएगा। अब घंटे की बात की गई तो कितने घंटे, पांच घंटे, तो पांच घंटे आ जाएगा, माइनस ग्यारह बटे दो, ग्यारह बटे दो, और कितने मिनट है साथियों, पूरे पांच बजे हैं, इसलिए मिनट के रूप में साथियों हमें जीरो यहां पर लिखना पड़ेगा। तो जीरो की गुणा ग्यारह बटे से दो से होगी तो साथियों जीरो ही आ जाएगा, ठीक है ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर बात करें ग्यारह बटे दो होता, ये दुनिया का कोई सा भी नंबर होता, अगर किसी भी नंबर की गुणा जीरो से कराओगे तो जीरो ही आता है। और तीस पंजे कितना हो जाएगा, एक सौ पचास हो जाएगा, यानी कि मैं कह सकता हूं एक सौ पचास डिग्री का कोण बनेगा पांच बजे। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगला सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पर है साथियों, देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर यहां पर क्या होगा। देखिए ये क्वेश्चन मैं पहले ही बता देता हूं, थोड़ा सा हार्ड लेवल का है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस टाइप के क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। ये क्वेश्चन अगर आपके सामने आता है तो डिक्टो आता, डिक्टो आएगा, इसमें ऑप्शन भी चेंजेस नहीं होंगे मेरा मानना है शायद, ठीक है ना। देखिए अव्यवस्थित अक्षरों को उनके वास्तविक क्रम में व्यवस्थित कीजिए, उनमें से विषम साथियों ज्ञात कीजिए। जैसे कि अगर साथियों इसको हम टी ओ जी ए टी और G E P O N I और ये पैरेट की तरह लग रहा है, ठीक है ना, और <clears throat> parrot की तरह लग रहा है और ये साथियों ईगल की लग रहा है। देखिए अब यहां पर साथियों ये जी ओ A T, ये तो साथियों गोट हो गया। गोट का मतलब क्या होता है साथियों? गाय होता है। उसी प्रकार ये क्या हो गया साथियों? ये पीजियन आपको लग रहा होगा, लग रहा है ना? तो पीजियन की स्पेलिंग क्या हो जाएगी साथियों? P I G E O N हो जाएगी, पीजियन, ठीक है ना। उसके अलावा अगर बात करते हैं ये पैरट आपको लग रहा होगा, क्या लग रहा होगा साथियों? पैरट ये आपको यहाँ पर लग रहा होगा। इसकी अगर बात करें साथियों एगल आपको लग रहा होगा, यानी कि ई ए क्या ई ए जी एल ई लग रहा होगा। तो देखिए ये एक क्या है, ये एक पक्षी है, ये एक पक्षी है, ये एक पक्षी है, लेकिन ये एक जानवर है गोट। तो मैं कह सकता हूं सबसे अलग यहां पर जो होगा वो टी ओ जी ए हो जाएगा, क्योंकि ये साथियों गाय है यानी कि जानवर है। उसके बाद उसके अलावा सारे पक्षी हैं। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर साथियों, देखिए और बताइए राइट आंसर क्या है कि वी जो है ये पी की माता है, यानी कि कहा गया है साथियों, क्या कहा गया है मैं आपको बता देता हूं कि पी की माता कौन है साथियों, पी की माता वी है, ठीक है ना, पी की माता वी है। उसके बाद कहा गया है कि के का भाई पी है, के का भाई कौन है साथियों? के का भाई एक तरीके से पी है, तो मैं प्लस बना देता हूं क्योंकि ये पुरुष है, ये माता है यानी कि महिला है, तो माइनस बना देता हूं। उसके बाद देखिए साथियों के के भाई एन की केवल एक संतान है, यानी कि के का भाई एन है, के का भाई कौन है? के का भाई साथियों एन है और इसकी सिर्फ एक संतान है। इस संतान का नाम बताया गया है, के के भाई एन की केवल एक संतान है, तो साथियों एन संतान कहां पर है? अच्छा ये है टी है, चलिए तो ये साथियों टी हो गया। उसके बाद क्या कहा गया है कि एच की एकमात्र पोती एच के, एच की एक एच की जो पोती है वो के है, तो के कहां पर है? ये है, यानी कि साथियों एच की अगर बात करें तो देखिए ये पिताजी हैं तो उनके पिताजी कौन हो जाएंगे? मैं कह सकता हूं साथियों एच हो जाएंगे। एच के बेटे की जो बेटी होगी वही तो साथियों पोती होगी। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब सवाल में पूछा क्या गया है कि के टी से किस प्रकार संबंधित है, यानी कि टी क्या कहेगा के को, तो टी क्या कहेगा साथियों के को, अरे भाई टी क्या कहेगा, ये इसके कौन थे साथियों, ठीक है ना, ये इसके कौन थे साथियों? पिताजी थे। और ये पिताजी की कौन है, एक तरीके से भाई या बहन है, ठीक है ना। तो पिताजी की भाई या बहन मैं कह सकता हूं पिताजी की बहन यानी कि ये बुआ होंगी। टी की बुआ कौन होंगी? के जो होगी वो टी की बुआ होंगी। बी सी बी है, उसके बाद डी ई डी है, उसके बाद साथियों एफ जी एफ है, उसके बाद एच आई एच है। तो उसके बाद आपको बताना है साथियों कि यहां पर क्या आ सकता है, मुझे बताइए। देखिए यहां पर अगर बात करते हैं साथियों बी के बाद डी हो गया यानी कि दो बढ़ाया गया है, ठीक है। उसके बाद साथियों डी के बाद एफ हो गया, दो बढ़ाया गया, एफ के बाद एच हो गया यानी कि दो बढ़ाया गया है, सी में दो बढ़ाया गया, ई हो गया, ई में दो बढ़ाया गया, एच जी हो गया, जी में दो बढ़ाया गया, आई हो गया। उसी प्रकार यहां पर दो बढ़ाया गया तो डी हो गया, दो बढ़ाया गया तो डी हो गया, दो बढ़ाया तो ये डी हो गया। यानी कि अब मैं आपसे साथियों कह सकता हूं, मैं आपसे क्या कह सकता हूं कि यहां पर दो दो ही बढ़ेगा। कैसे दो दो बढ़ेगा? जैसे कि एच में दो बढ़ेगा तो जे होता है, और जे कहां पर है साथियों? एक यहां पर है और एक साथियों यहां पर है। आई में दो बढ़ेगा क्या हो जाएगा? के हो जाएगा। के कहां पर है? इस वाले में है, और एच वाले में दो बढ़ेगा साथियों तो जे आ जाएगा। यानी कि आपका राइट आंसर अगर है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है।
उसके बाद देखिए अगला सवाल है जो कि बहुत शानदार आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है ना। इन क्वेश्चन को देखिए साथियों और मुझे बताइए सही जवाब क्या होगा। बहुत शानदार क्वेश्चन है। कह रहे हैं कि रोहित अपने भाई की तलाश कर रहा है, रोहित अपने भाई की तलाश कर रहा है, उसने एक बिंदु से शुरुआत की है और अपने बाएं ओर मुड़ने से पहले, यानी कि मान लीजिए एक बिंदु के साथियों, एक बिंदु मान लेते हैं साथियों, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है ना, और अपने क्या एक बिंदु से शुरुआत की है और अपने बाएं ओर मुड़ने से पहले 110 मीटर पश्चिम की ओर जाता है। यानी कि कुल मिला के अगर बात करते हैं साथियों, ये 110 मीटर हमने पश्चिम की ओर इसको चला दिया और उसके बाद वो बाएं मुड़ता है, यानी कि बाएं मुड़ने से पहले वो 110 मीटर पहले पश्चिम की ओर चलता है, उसके बाद वो बाएं मुड़ता है। ठीक है भाई, तो बाएं मुड़ने की हम क्या तैयारी में हो गए। चलिए, लेकिन क्या कहा गया है कि फिर वो चालीस मीटर चलता है, तो साथियों 40 मीटर चल दिए, बाएं मुड़कर कितना 40 मीटर चल दिए। चलिए उसके बाद क्या कहा जा रहा है कि बाएं मुड़ गया और अपने चाचा के घर पर अपने भाई को ढूंढने के लिए 50 मीटर चला। यहां पर क्या कहा गया देखिए जरा, ठीक है ना, फिर वह 40 मीटर चला और कहने के फिर वो बाएं मुड़ता है, यानी कि फिर वो साथियों बाएं मुड़ता है और कितना चलता है, ठीक है, ठीक है, बाएं मुड़ता है और अपने भाई को ढूंढने के लिए 50 मीटर चलता है, यानी कि बाएं मुड़ा और साथियों 50 मैंने यहां पर चला दिया, मैंने 50 मीटर इसको चला दिया। जैसे जैसे कह रहा है क्वेश्चन को करते जाए, उसका भाई वहां नहीं था, यानी कि यहां पर उसका चाचा का घर था, यहां भी उसका भाई नहीं मिला। फिर वहां से वो बिंदु एक्स पर अपने भाई से मिलने के लिए पहले 120 मीटर उत्तर की ओर जाता है, यानी कि अब वो साथियों उत्तर की ओर जाता है यहां से, ठीक है ना, तो यहां से साथियों ऐसे करके जाएगा, ये वो कितना चला है 120 चला है ना साथियों, तो यहां तक की दूरी कितनी हो गई 40 हो गई, ये 40 हो गई, और यहां तक की दूरी कितनी हो गई साथियों 80 हो गई, तभी तक तो वो चलेगा साथियों कितना 120 मीटर चलेगा। चलिए तो यहां पर वो साथियों x पर पहुंच जाता है। उसके बाद कह रहे हैं कि बिंदु x और रोहित के शुरुआती बिंदु के बीच की दूरी कितनी है, यानी कि शुरुआती बिंदु तो उसकी ये है और अभी वो ये है, यानी कि इसकी दूरी आपसे कुल मिला के ये पूछी जा रही कितनी दूरी है। अब अगर बात करें साथियों, देखिए यहां पर अगर बात करें, यहां पर अगर बात करें ये दूरी कितनी होगी, ये टोटल दूरी 110 है, ये दूरी 50 है, तो ये दूरी कितनी होगी 60 होगी, तो मैं साथियों 60 यहां पर लिख लिया। और ये दूरी कितनी होगी साथियों, देखिए ये पूरी टोटल कितनी, ये 80 टोटल है, तो ये 80 हो जाएगी। यानी कि अगर बात करें ये दूरी आपसे पूछी जा रही कितनी है, तो कुछ नहीं साथियों, एक स्क्वायर होता है कर्ण का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर यानी कि जो कि 60 स्क्वायर है, और 80 का स्क्वायर यानी कि साथियों जो कि 80 का स्क्वायर हो जाएगा। के स्क्वायर कर्ण का स्क्वायर, ये कर्ण की लंबाई है, साठ के स्क्वायर क्या हो जाएगा साथियों छत्तीस सौ हो जाएगा, प्लस अट्ठो टू चौसठ सौ हो जाएगा यहाँ पर। अब इन दोनों को अगर जोड़ते हैं चौसठ सौ को और छत्तीस सौ को साथियों जोड़ते हैं तो जीरो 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 यहाँ पर साथियों दस हजार आ जाएगा, यानी कि के स्क्वायर बराबर कितना आ गया दस हजार आ गया। कितना आ गया साथियों दस हजार आ गया, ठीक है ना। मैं कह सकता हूं ये आपका 100 का स्क्वायर हो जाएगा, तो इसकी लंबाई जो निकलेगी साथियों वो 100 निकलेगी, 100 मीटर। तो मैं कह सकता हूं कि 100 मीटर आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर ये क्वेश्चन आता है तो मेरा मानना है बहुत सारे बच्चे लोग इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे या उसमें कुछ दिक्कत या गलती कर जाएंगे और गलत ऑप्शन को टिक करके चले आ जाएंगे। कोई दिक्कत नहीं है साथियों। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, आपको कहा जा रहा है यहां पर कि सी ए डबल आर वाई को क्या लिखा जाता है, why are U A C लिखा जाता है। उसके बाद साथियों एच यू एम ए एन को क्या लिखा जाता है, N A P U H लिखा जाता है। तो एन आई जी एच टी को क्या लिखा जाएगा? देखिए जब आप इन लेटर्स को देख रहे होंगे और इन लेटर्स को देख रहे होंगे तो आप ये सोच रहे होंगे कि जो यहां पर लेटर है वही लेटर यहां पर है। जैसे कि अगर बात करें साथियों C A double R Y और यहां पर इसको लिखे Y R U Y R U A C, तो आप ये देख रहे होंगे ये वाला यहां पर सी लिख दिया, ये वाला यहां पर वाई लिख दिया, ये आर यहां पर है, ये ए, ये ए साथियों यहां पर है, ठीक है ना। ये आर कैसे आ गया फिर? अच्छा अच्छा एक सेकंड एक सेकंड, यहां पर साथियों देखिए थोड़ा सा ध्यान लगाओगे तो हो जाएगा। ए, ये बात समझ गए, सी का यहां लिख दिया, वाई का वाई यहां लिख दिया। अब देखिए आर की अगर बात करें तो आर, ये आर सेम टू सेम लिख दिया और ये A to same to same लिख दिया, लेकिन आर से यहां पर यू कर दिया गया है, यानी कि तीन बढ़ा दिया गया है, तो बीच वाले में तीन प्लस कर देना है। मेरे हिसाब से साथियों यहां पर भी वही लॉजिक लगा है, बिल्कुल वही लॉजिक लगा है। तो अब इसको कैसे करेंगे, टी लिखा, देखिए कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पांच, तो एक दो तीन चार पांच, यानी कि टी यहां पर आ जाएगा, एन आपका यहां पर आ जाएगा, आई आपका यहां पर आ जाएगा और एच आपका यहां पर आ जाएगा और जी यानी के साथ इसमें तीन बढ़ाओगे तो जे आ जाएगा। तो ऐसा ऑप्शन कहां पर लिखा हुआ है साथियों, T H A J I N कहां पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है। तो यही आपका क्या होगा, यही आपका साथियों बिल्कुल सही और करेक्ट आंसर हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए महेश कहता, मान लीजिए महेश आप हैं, आप कह रहे हैं कि वह, यानी कि एक तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए आप कह रहे हैं कि वो जो है ना वो मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र की, यानी कि आपके दादाजी के इकलौते पुत्र कौन होंगे, आपके पिता होंगे। कह रहे हैं कि आपके पिता की पुत्री है, यानी कि वो कौन है साथियों, आपकी बहन हो जाएंगी। कौन हो जाएंगी, आपकी बहन हो जाएंगी। तो फोटो में लड़की महेश से किस प्रकार संबंधित है भाई साहब, ये तो बहन है। कौन निकली, बहन निकली, तो बहन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों कह रहे कि आज रविवार है, तो कह रहे कि निन्यानवे दिनों के बाद कौन सा दिन होगा। देखिए अगर पहली कंडीशन आपको दे दी जाए कि आपसे कहा दिया, कह, कह दिया जाए कि कोई सा भी दिन है, मान लीजिए आज कह दिया जाए सोमवार है और आपसे पूछा जाए एक हजार दिन बाद कौन सा दिन होगा, तब भी आप बता दोगे एक सेकंड में। आपसे पूछ लिया जाए आठ सौ पचानवे दिनों के बाद कौन सा दिन होगा, तब भी आप बता दोगे। आपसे कहा जाए निन्यानवे दिनों के बाद कौन सा दिन हो जाए, तब भी आप बता दोगे। तो इसका एक बहुत आसान सा तरीका होता है साथियों, देखिए मैं आपको बतला देता हूं।
यहां पर निन्यानवे का एग्जाम्पल लिया गया है ना, तो निन्यानवे दिनों की अगर बात करें, जितने दिनों के बाद आपसे पूछा जाए उन दिनों को सात से हमेशा आपको भाग करना है। तो कितना शेषफल बचेगा, देखिए सात एकम सात हो जाएगा, दो जाएगा उनतीस हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा। अब कितना इसमें से बचा, ये उनतीस है, आपका सामने एक बचा, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। ये एक आप इसमें जोड़ दीजिए, यानी कि रविवार में एक जोड़ दीजिए, तो जब रविवार में एक जोड़ोगे तो सोमवार आ जाएगा, यानी कि एक दिन बढ़ा देना है साथियों, तो सोमवार आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। यानी कि अगर आज रविवार है तो निन्यानवे दिन बाद कौन सा दिन होगा, सोमवार होगा। आंसर आपका जाएगा डी के साथ। अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर यहां पर क्या है। यानी कि बेजोड़, यानी कि आपको यहां पर बताना है कि सबसे विषम कौन सा ऑप्शन है। बी थर्टी टू बी है, पी थर्टी टू बी है, सी ट्वेंटी फोर एच है, एम सिक्सटी फाइव ई है और एन एट्टी फाइव एफ है। तो कुल मिला के अगर बात करें, देखिए ये होता है सोलह पर और ये होता है दो पर, सी होता है तीन पर, एच होता है आठ पर, एम होता है तेरह पर, ई होता है पांच पर और एन होता है चौदह पर, एफ होता है छह पर। अगर साथियों हम इन दोनों नंबर की आपस में गुणा करा दे तो हमें ये वाला नंबर प्राप्त हो रहा है सोलह दूना बत्तीस। अगर हम साथियों इन दोनों की आपस में गुणा करा दे तो हमें ये वाला नंबर प्राप्त हो रहा है चौबीस आठ तीन चौबीस। अगर हम साथियों इन दोनों की क्या करा दे, इन दोनों की अगर बात करते हैं साथियों आपस में गुणा करा दे तो हमें ये वाला नंबर प्राप्त हो जाएगा तेरह पंजे पैंसठ। लेकिन चौदह पंजे सत्तर, चौदह छंग चौरासी होता है साथियों, तो मैं कह सकता हूं कि यहां पर मात खा गए आप, ठीक है ना। तो कुल मिला के साथियों सबसे बेजोड़ ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी वाला है, और डी वाला है साथियों तो यही आपका क्या होगा, यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास साथियों। अब आप लोग यहां पर देख लेंगे कि क्या इसमें से सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन आप देखेंगे। पहला क्वेश्चन सामान्य ज्ञान का है कि किस राज्य ने आदिवासी बच्चों के लिए भोजन की गुणवत्ता का आकलन करने के लिए एआई मशीन स्थापित की है। तो मैं कह सकता हूं महाराष्ट्र, आप लोग ध्यान रखेंगे, यह डायरेक्ट आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। साथियों मैं आपको बता दूं, अगर आप UP Police Constable की PDF लेना चाहते हैं तो मेरा मानना है आप साथियों एग्जाम को अगर पास करना चाहते हैं तो दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार चौबीस तक के सभी पेपरों को आपको लगाना चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर जो होगा साथियों यहीं से क्वेश्चंस आपके तैयार करेगा। मेरा मानना है साथियों कि पूरी दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार चौबीस तक की अठारह शिफ्ट हैं, इनका सॉल्यूशन आपको सिर्फ एक ही पीडीएफ में दिया जाएगा। इसमें Math का सॉल्यूशन, रीजनिंग का सॉल्यूशन, जीएस का सॉल्यूशन और साथियों हिंदी का सॉल्यूशन। उसके अलावा दस मॉडल पेपर भी आपको दिए जा रहे हैं। अगर इसमें कोई कसर बाकी रह गई है तो दस मॉडल पेपर वो कसर साथियों आपकी पूरी कर देंगे। तो अगर बात करते हैं साथियों, क्या मेरा मानना है साथियों कि ये दोनों पीडीएफ आपको साथियों सिर्फ पैंतालीस रुपए में दी जा रही हैं। इन दोनों पीडीएफ को साथियों आप लगा लेना और ये समझ लीजिए साथियों, अगर आप इन दोनों पीडीएफ को एक तरीके से लगा लेते हैं तो पैंसठ से सत्तर परसेंट पेपर आपका बहुत आराम से फंस जाएगा, ठीक है ना साथियों। तो इस पीडीएफ को लिंक पाने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। व्हाट्सएप पर पीडीएफ पाने का लिंक, उसको क्लिक करेंगे तो आप हमारे व्हाट्सएप पर आ जाएंगे। वहां पर आप पैंतालीस का बारकोड दिया जाएगा आपको, एक क्यूआर कोड, वहां पर आपको पैंतालीस रुपए का पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो ये साथियों क्या PDF आपको भेज दी जाएगी। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर कि भारत में स्थापित पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कौन सा था? तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों ग्रामीण बैंक था, आंसर आपका जाएगा सी के साथ। अगला सवाल देखिए कि रेड शब्दावली ये साथियों किस खेल में इस्तेमाल किया जाता है? तो ये तो कबड्डी में इस्तेमाल किया जाता है रेड शब्द। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन यूनान की राजधानी है या ग्रीस की राजधानी है? तो एथेंस आपका साथियों बिल्कुल सही और सटीक जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए साथियों अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर देखिए और बताइए कि मैटर्स ऑफ डिस्ट्रिक्शन क्या डिस्क्रिप्शन भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री की आत्मकथा है? तो अगर डायरेक्ट आपसे ये सवाल पूछ लिया जाए तो इंद्र कुमार गुजराल आपको बता देना है, ठीक है ना, यानी कि भारत के ये प्रधानमंत्री थे साथियों इंद्र कुमार गुजराल, इनकी ये आत्मकथा है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद की स्थिति में निर्णय लेने का अधिकार किसके पास होता है? तो सुप्रीम कोर्ट के पास होता है साथियों, ये बात आप लोग यहां पर याद रखेंगे। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि विश्व धरोहर दिवस साथियों कब मनाया जाता है? देखिए ये वो क्वेश्चन है जो डायरेक्ट आपसे एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। तो विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है? 18 अप्रैल को मनाया जाता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोकगीत बच्चे के जन्म का जश्न मनाने के लिए गाया जाता है? तो कौन सा लोकगीत साथियों? सोहर लोकगीत आप लोग ध्यान रखेंगे, यह बच्चे के जन्म का जश्न मनाने के लिए गाया जाता है। उसके बाद देखिए राज्यसभा का पदन सभापति कौन होता है? ये सवाल आपसे बहुत पूछा जाता है। तो जो उपराष्ट्रपति होते हैं साथियों यही राज्यसभा के पदन सभापति होते हैं। आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर सी तो मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। संसद संविधान के तहत भारत के आधिकारिक भाषा पर प्रावधान में संशोधन कर सकती है। इसके सदस्यों का एक साधारण बहुमत के द्वारा या दो बटे तीन बहुमत के द्वारा, तीन बटा चार बहुमत के द्वारा, इसके एक बटे तीन सदस्यों का समर्थन के द्वारा। तो मैं कहूंगा साथियों इसके सदस्य का एक साधारण बहुमत के द्वारा ये आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारतीय रहस्यवादी कवि कबीर का साथियों जन्म हुआ? यानी कि कबीर दास का जन्म साथियों कहां पर हुआ? वाराणसी में ही कबीर दास का जन्म हुआ साथियों, ये बात आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर कि भारतीय उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र यह कहां पर है? यह ओडिशा में है या आंध्र प्रदेश में है, कर्नाटक में है या साथियों केरल में? तो मैं कहूंगा ये आंध्र प्रदेश में है। कहां पर है? यह आंध्र प्रदेश में है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि by many a happy accident ये किस नेता की आत्मकथा है? तो ये हामिद अंसारी जी की आत्मकथा है। किसकी आत्मकथा है? By many a happy accident साथियों ये हामिद अंसारी की आत्मकथा है, ये बात आप लोग ध्यान रखेंगे। साथियों अगर बात करें यहां पर अगर आप एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं साथियों तो मैंने लगभग पिछले 10 दिनों में जो क्लासेस आपको उपलब्ध कराई हैं, मेरा मानना है वो उन 10 क्लासेस में साथियों मैंने पूरा सिलेबस को कंप्लीट कर दिया है। यानी कि साथियों अगर वो 10 क्लासेस आप देख लेते हैं तो आपकी तैयारी साथियों चरम उत्कर्ष पर पहुंच जाएंगी। लगभग 50-50 मिनट की वो क्लासेस होंगी, ठीक है ना। मेरा मानना है जितनी भी क्लासेस 10 12 15 दिन की हैं सभी को देख लीजिएगा और एग्जाम तक आपको क्या साथियों अगर बात करें एग्जाम तक आपको जो क्लासेस दी जाए, मेरा मानना है अगर आप देख लेंगे तो एग्जाम हॉल में साथियों एग्जाम को साथियों आप पास बहुत आराम से कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं जो कह रहा हूं साथियों उस काम को आप कर लीजिएगा, बहुत फायदा आपको मिलेगा एग्जाम में। एक पाइप में बहने वाले द्रव के प्रवाह की गति और दर को मापने के लिए उपयोग की जाने वाले उपकरण का साथियों नाम क्या है? तो आप लोग ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वेंचुरीमीटर होगा। ये क्वेश्चन बहुत आपके एग्जाम में पूछा जाता है, वेंचुरीमीटर का क्या उपयोग होता है। उसके बाद देखिए मेंडलीफ की आवर्त सारणी किस पर आधारित है? तो यह परमाणु द्रव्यमान पर आधारित है साथियों मेंडलीफ की आवर्त सारणी। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस नृत्य का मूल उत्तर प्रदेश है जो शास्त्रीय नृत्य की नौ शैलियों का हिस्सा है? तो अगर बात करें साथियों कथक आपका राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर आपका जाएगा कथक ऑप्शन नंबर सी के साथ। अगला सवाल देखिए कि साथियों आपकी ब्राउजिंग गतिविधियों को ट्रैक करने के लिए सोशल मीडिया वेबसाइट को ब्लॉक करने का एक लोकप्रिय टूल क्या है? ब्लर इसको कहा जाता है, यानी कि यहां पर साथियों जो शब्द आएगा वो ब्लर आएगा। अब उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि किस अवध के शासक ने भगोड़े मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को आश्रय दिया था? यानी कि जो साथियों शाह आलम द्वितीय को जो आश्रय दिया था वो किसने दिया था, आपसे पूछा जा रहा है तो शुजाउद्दौला ने दिया था। ये आप लोग ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में सवाल बन सकता है। चलिए उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसने 1979 में भारत के प्रधानमंत्री के रूप में मोरारजी देसाई को जगह दी थी? तो अगर बात करते हैं साथियों चौधरी चरण सिंह की अगर बात करते हैं तो ठीक है ना, इन्होंने ही 1979 में भारत के प्रधानमंत्री के रूप में मोरारजी देसाई की जगह ली थी। आंसर आपका जाएगा चौधरी चरण सिंह, ठीक है ना। उसके बाद देखिए साथियों अब यहाँ पर हम लोग कुछ क्वेश्चन Math के देख लेते हैं, ठीक है ना। कुछ क्वेश्चन साथियों Math के देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें कि एक से एक काम को दो दिनों में पूरा करता है, तो यहाँ पर अगर बात करें ये जो जो कहा जा रहा है वो साथियों लिख लेते हैं। एक्स किसी काम को दो दिन में पूरा करता है और कह रहे हैं कि इसी काम को वाई तीन दिन में पूरा करता है। तो वाई की अगर बात करें साथियों तीन दिन में पूरा करता है और जेड इसी काम को चार दिन में पूरा करता है, तो जेड इसी काम को चार दिन में पूरा करता है। कह रहे कि यदि वे एक साथ काम करते हैं, यानी कि x plus Y plus Z, यानी कि तीनों एक साथ मिलकर काम करते हैं, तो उस काम के लिए उनको उनतालीस सौ रुपए साथियों दिए जाते हैं। तो कह रहे हैं कि वाई को कितनी रुपए मिलते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए एक ऐसा नंबर लेंगे जो कि तीनों नंबर से कट जाए, यानी कि जो कि दो के पहाड़े में भी आए, तीन के पहाड़े में भी है, चार के पहाड़े में भी, ऐसे भी हम लोग कह सकते हैं। तो बारह यहाँ पर अब कितने कितने बार में आता है वो देख लीजिए। दो छंग बारह तो छह आ जाएगा, तीन चौक बारह तो चार आ जाएगा, चार तीन बारह तो यानी कि एक्स एक दिन में छह काम करता है, वाई एक दिन में चार काम करता है, जेड एक दिन में साथियों तीन काम करता है। ये बात आप लोग समझ गए। टोटल काम कितना है? टोटल काम है साथियों बारह। तो कुल मिला के अगर बात करते हैं यहाँ पर कहा जा रहा है कि इनको एक साथ काम करने के लिए उनतालीस रुपए दिए जाते हैं, यानी कि ये इसका एक दिन का काम ये है, इसका एक दिन का काम ये है, इसका एक दिन का काम ये है, तीनों का टोटल एक दिन में ये कितना काम करते हैं साथियों, तो छह प्लस कितना हो जाएगा साथियों, तेरह हो जाएगा, यानी कि तेरह एक्स की जो वैल्यू है वो उनतालीस सौ है, ठीक है ना, ये जो पैसे दिए जाते हैं टोटल। तो x की वैल्यू साथियों क्या होगी, तेरह तिया तेरह कम छब्बीस तेरह तेरह उनतालीस, तो तीन सौ हो जाएगी। अब अगर बात करें y की धनराशि कितनी है, ठीक है ना, तो साथियों यहां पर अगर बात करते हैं y के बारे में पूछा गया है तो ये चार काम करता है, ठीक है ना, तो 300 की गुणा किससे करा देंगे साथियों, चार से करा देंगे, चार तिया कितना आ जाएगा, 1200 आ जाएगा, यानी कि y को कितने रुपए प्राप्त होंगे, तो 1200 प्राप्त होंगे, और यही आपका क्या हो जाएगा, यही आपका साथियों बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए अब उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, मुझे बताइए कि a plus B plus यानी कि a और b और c इनकी कार्यक्षमता कितनी है, तीन है, पांच है और छह है, यानी कि ए अगर साथियों तीन काम करता है तो बी पांच काम करता है, सी छह काम करता है, इसका मतलब ये है, इनके कहने का मतलब जो है ना वो साथियों मैंने आपको बता दिया। चलिए उसके बाद कह रहे हैं कि वे एक साथ एक काम को, ठीक है ना, वे एक साथ काम करते हुए एक काम को साठ घंटे में पूरा करते हैं, यानी कि वे अगर तीनों लोग मिल जाते हैं और काम करने लगते हैं तो उनको साठ घंटे का समय लगता है, ठीक है। अकेले ए उसी काम को अगर करेगा तो कितने घंटे में पूरा कर लेगा, लेकिन इसमें पूछा गया है कि उसका आधा काम कितने घंटे पूरा करेगा, तो हम ये, ये निकालेंगे सबसे पहले कि अगर ए अकेले उस काम को करेगा तो कितने घंटे में पूरा कर लेगा। देखिए अगर मैं कहूँ साथियों तीनों लोग मिल जाते हैं तो तीनों लोग एक दिन में कितना काम करेंगे, ये तीन करेगा तो ये आठ करेगा, ये छह करेगा, यानी कि छह कितना हो जाएगा आठ और छह कितना हो जाएगा साथियों चौदह हो जाएगा। यानी कि अगर तीनों लोग मिलकर काम करते हैं चौदह काम करते हैं और ये साठ घंटे तक अगर काम कर लेते हैं तो वो काम पूरा हो जाता है। यानी कि कुल मिला के साथियों अगर बात करते हैं चौदह पंजे सत्तर चौदह चौंग चौरासी यानी कि आठ सौ चालीस ये क्या है, ये साथियों टोटल काम है। अगर आपसे पूछे कि टोटल काम कितना है तो टोटल काम आठ सौ चालीस है, ठीक है ना। अब अगर बात करते हैं साथियों, अब ये टोटल काम आपको प्राप्त हो गया। अब कह रहे हैं कि इस काम को अगर एक पूरा करता है तो कितने दिन में करता है। पहली बात तो इसका आधा करिए क्योंकि फिफ्टी परसेंट की बात की गई, ए फिफ्टी परसेंट काम करता है तो कितने दिन में करता है, तो इसको जरा आधा करेंगे साथियों चार सौ बीस आ जाएगा। अब देखिए साथियों ए की अगर बात करते हैं, ए एक दिन में कितना काम करता है साथियों, एक ही ना, ए एक दिन में कितना काम करता है, तीन काम करता है, तो इसको यानी कि टोटल आधा काम कितना है चार सौ बीस है, और ये एक दिन में ए एक दिन में तीन काम करता है तो टोटल कितने दिन में निपटा पाएगा, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, जीरो, यानी कि एक सौ चालीस दिन लगेंगे साथियों अगर ए उस काम का आधा काम करता है तो एक सौ चालीस आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि यहां पर आपका जो बिल्कुल सही जवाब होगा वो साथियों किस ऑप्शन के साथ जा सकता है। कहने कि एक थैली में दो पांच तीन के अनुपात में सिक्के हैं, यानी कि अगर दो सिक्के हैं ना तो वो एक रुपए के हैं, दो रुपए के पांच सिक्के हैं और पांच रुपए के तीन सिक्के। इसका मतलब ये हुआ, कहने कि यदि कुल चौवन रुपए उसमें है तो कह रहे हैं कि पांच रुपए के सिक्के कितने हैं। देखिए यहां पर अगर बात करें, आप कह रहे हैं मान लीजिए एक रुपए के अगर दो सिक्के हैं यानी कि दो रुपए हैं, ठीक है ना। क्या साथियों यहां पर अगर बात करें तो दो रुपए हैं, ये बात आप लोग समझ में, यानी कि टू एक्स हो जाएगा। उसके अलावा अगर मान लीजिए दो रुपए के पांच सिक्के हैं, ठीक है ना, तो मैं कह सकता हूं कि पांच दूना दस यानी कि दस एक्स यहां पर आ जाएगा। उसी प्रकार पांच की पांच रुपए के अगर तीन सिक्के यानी कि साथियों पंद्रह एक्स मैं कह सकता हूं। अब इनको जोड़ेंगे साथियों तो चौवन आएगा। कितना आएगा? चौवन आएगा। यानी कि अगर कुल रुपए कितने हैं तो ये कुल रुपए एक तरीके से हैं चौवन है। इनको जोड़ लीजिए जरा, पच्चीस और साथियों आपका आ जाएगा सत्ताईस एक्स बराबर कितना आ जाएगा? चौवन आ जाएगा। सत्ताईस से कम सत्ताईस, सत्ताईस दूना चौवन यानी कि एक्स बराबर कितना आ जाएगा? दो आ जाएगा, ठीक है ना। क्या आ जाएगा साथियों? दो आ जाएगा। अब आपसे पूछा क्या जा रहा था कि पांच रुपए के, ठीक है ना, क्या पूछा जा, पांच रुपए के कितने सिक्के हैं, तो पांच रुपए के तो भाई तीन सिक्के हैं। तो कुल मिला के साथियों थ्री एक्स की वैल्यू आपसे पूछी जा रही है। एक्स आपको पता है दो है, तीन एक्स यानी कि तीन की दो से गुणा करा दो साथियों छह आएगा, यानी कि पांच रुपए के छह सिक्के होंगे और छह आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है ऑप्शन नंबर डी के साथ। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि राइट आंसर यहां पर आपका क्या होगा। देखिए दो लोग हैं यहां पर, मीना है और सीना है, इनकी वर्तमान आयु कितनी है? अगर मीना की आयु चार है तो सीना की आयु तीन वर्ष होगी, या ये भी कह सकते हैं कि मीना की आयु अगर चालीस वर्ष है तो सीना की आयु कितनी, तीस वर्ष होगी। कह रहे कि छह वर्ष बाद मीना की आयु छब्बीस वर्ष हो जाती है। देखिए मीना की अभी कितनी आयु है, चार वर्ष है, ठीक है ना, चार वर्ष है तो चार एक्स इसको मान लेते। कह रहे कि छह वर्ष बाद, तो इसमें हमने छह जोड़ दिया, छह वर्ष बाद उसकी आयु कितनी हो जाती है साथियों, मीना की छब्बीस वर्ष हो जाती है। तो जरा एक्स का मान निकालिए, एक्स का मान निकालने से फायदा आपको ये होगा, ये है चार एक्स और ये है असल में साथियों तीन एक्स। तो मीना की वर्तमान वर्तमान आयु के बारे में अगर पूछेगा तो हम चार एक्स का मान निकाल देंगे और अगर सीना की पूछेगा तो हम तीन एक्स निकाल देंगे। तो देखिए साथियों चार एक्स बराबर क्या हो जाएगा, छब्बीस, ये प्लस का उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा। चार एक्स बराबर क्या आ जाएगा साथियों, बीस आ जाएगा। एक्स बराबर क्या आ जाएगा, बीस बटे चार आ जाएगा, चार कम चार, चार पंजे बीस, यानी कि एक्स बराबर पांच आपके सामने आ गया है। और सीना की वर्तमान आयु पूछी जा रही है, सीना की वर्तमान आयु तीन एक्स है, यानी कि जब एक्स बराबर पांच है और तीन एक्स की वैल्यू अगर आपसे पूछी जाए तो पंद्रह आएगी, यानी कि पंद्रह वर्ष साथियों ये जो होगी वो सीना की आयु होगी। और पंद्रह वर्ष कौन से ऑप्शन में है, तो मैं कहूंगा ऑप्शन नंबर है सी में। और जिनका भी आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ, तो मैं कहूंगा कि आप सभी का आंसर यहां पर बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया।
Very good class. साथियों जिस पीडीएफ का मैंने जिक्र किया था, मेरा मानना है अगर वो आपने पीडीएफ ले ली है, क्योंकि बहुत सारे, ठीक है ना, हजारों हजार के हिसाब से साथियों वो पीडीएफ लोगों ने ली है, ठीक है ना। मैं अगर साथियों बात बताऊं, वो दो पीडीएफ हैं, उन पीडीएफ की अगर मैं बात बताऊं तो 2018 से लेकर 2024 तक के साथियों सभी पेपर का सोल्यूशन मिलेगा और 10 प्रैक्टिस पेपर आपको साथियों दिए जा रहे हैं। कितने? 10 प्रैक्टिस पेपर भी साथियों आपको दिए जा रहे हैं। दोनों पीडीएफ सिर्फ पैंतालीस रुपए में, डिस्क्रिप्शन में लिंक है व्हाट्सएप पर पीडीएफ प्राप्त करने का, वहां से आप लोग साथियों ले सकते हैं। उसके अलावा साथियों आपको जो भी क्लासेस दी जा रही हैं Target Selection पर, मेरा मानना है वो क्लासेस साथियों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उन क्लासेस को देखिए और अपने एग्जाम को क्रैक कीजिए, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शन में Whatsapp Group है, उसको भी साथियों आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। और साथियों एक तरीके से अपने एक प्यारे से कमेंट के माध्यम से बता दीजिएगा कि क्लास आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।